कि िविद्ध मॉर्लींग फ्रेंड आज danlar 50य अब करेंगे इसुन में करते हैं तो सब को किसी के सारे प्रोग्राम्स जरूर करना प्रائ्पीर करके रिखना आ यह सब्लोगों कमालीजे एक प्रोग्रांम लिखते हैं कि राईसम्हक नemploy इसमाल स्वेकर गेस फ्रिक्वइंशी ओफ फ्रीक्विवन करएक्टर ईएगंगाटर कि एक स्ट्रिंग में कोई पर्टिकुलर करेक्टर कितनी बार आया है इसकी काउंटिंग करनी है उसके इसका प्रोगामर आते हैं तो इसके लिए मैंने सबसे पहले इंक्रूड कर लिया स्ट्रिंग इसके अंदर मैंने एक करेक्ट टाइप का कि आए अरे डिक्लियर कर लिया माली जैन नाम का 30 साइज जो भी साइज आप चाहें और एक चर्च वाय। करने के लिए और इसकी स्ट्रिंग में यह करेक्टर कितनी बारा आया है इसका प्रोग्रामिंग करने आप बंगो इसकी काउंटिंग करने के लिए इक मैने हाई एक पर जी डोड़िया रूप चलाने के लिए तो लिया मैं अगर कांटीं करने के लिए हम लोग एक सीच पर जीरो ऐारिबर ले लेते हैं ने में कांट करते रहें कि के लिए अब सबस्पहले वह यूजर से कहते हैं वह इंपूट करें प्रिंटफ एंटर अर्सक्रिंग करें जिसको कि हमें चेक करना है कि इसवारा सब चर्णा क्या है इस्ट्रिंग इंपूट लिया मैंने गेटस से यहां फास कर दिया एंड ऐसे ले सकते हैं या इसकानाफ से भी ले सकते हैं लेकिन इसकानाफ से क्यों नहीं प्रीफर करते हैं हम लोग क्योंकि उसमें ऐसा कोई स्ट्रिंग नहीं इंपूट हो सकता है जिसमें स्पेस डूराता हो लेकिन से स्पेस वाला इंपुट हो जाते है तो अब हमें यूजर से पुषना कि वह करेक्टर इंपुट करो जिसके अगया तो मैंने लिखा प्रिंटेफ एंटर और करेक्टर वो करेक्टर एंटर करा लेते हैं जिसके फ्रिक्वेंसी हम चेक करना चाहते हैं और उसको इस कैने अप से ही सिर्फ एक करेक्टर लेना था परसेंट करेक्टर करेक्टर कितनी बार है इसकी काउंटि हमें करके प्रिंट करना है तो कैसे करेंगे हम लोग जैदी मैं बात करूं इस प्रोग्राम की टीकी लॉजिक क्या है अधिक अभी भी किसी स्ट्रिंग की ट्रावर्सिंग करना है तो हम लोग क्या करते हैं इसलिए इसलिए जीरो किया हमें लिखेंगे वाइल लूप लगाएंगे वाई इसलिए एन आफ आई इस नॉट इकवास टू स्लैज जीरो क्यों ऐसा किया वह क्योंकि जैसी करेक्टर जैसे इस्ट्रिंग इंपूट होता है वह इंपूट की स्टोर करने के बाद कम्प्यूटर उस इस्ट्रिंग के बिल्कुल लास्ट में नल करेक्टर श्लैस जीरो जैसे बादिजी कि हमने जो करेक्टर इंपूट कर आया है इस गेट एस फट्रिंग इंपूट हुआ है जैसे एन में वह स्ट्रिंग है आई कि जी आई तो यह क्या करेंगा लास्ट में स्लैस्टिण लगा देगा ठीक है अब हमने वाला क्या होगा यह न अउप जीरो होग यह index n of 1 होगा, यह index n of 2 होगा, n of 3, n of 4 and n of 5, ऐसे आएगा, तो अब हम लोग क्या किया है, सबसे पहले i की value 0 रखा मैंने, while लोग चलाया है, n of 0 पे देखेंगे slash 0 तो नहीं है, पहले पे slash 0 होने का मनलोग क्या है, कि वे string ही blank है, इसमें कोई input ही नहीं है, clear है ने, तो हम लोग n of i पे slash 0 मिलते ही, हमारा काम गत्म हो जागा, सारी complete हो जाएगी, इसलिए मैंने लिखा, n of i, not equals to slash 0 है, तब loop के अंदर आना है, slash 0 मिल जाने के बाद loop के अंदर, क्योंकि string ही गत्म हो जाएगी, तो n of 0 पे slash 0 नहीं है, यह को नहीं है, तो फिर अंदर आजागा loop के अंदर, loop के अंदर आके हमने क्या किया, अब यहां compare करते हैं, कि जो n of 0 पे value है, क्या है, फिलहाल r, इस example के लिए, यदि user ने RKJIT input किया है, तो n of 0 पे जो value है, इसको check करेंगे, कि वो character तो नहीं, जिसे user search कर रहा है, मालो user search कर रहा है, यहां user ने input किया है, वो i है, और यहां getter से input किया है user ने RKJIT, माल के चल रहा हैं लोग, तो अब n of 0 पे 0 नहीं है, तो अंदर आगे, अंदर आके check, अब compare करना है, कि यहां value है, क्या वो वही value है, जो CH में है, जिसे हम लोग check करना चाह रहें कि कितनी बार है, तो compare कर लेते हैं, कि if n of i पे जो value है, वो equal equals to CH है क्या, n of 0 पे जो value है, क्या हो CH के equivalent है, यदि है, तो हम लोग इसकी counting करने के लिए C इस plus plus कर लिया, क्या है, तो C प्लस प्लस करने से क्या होगा, जब-जब n of i पे value CH के equal होता जाएगा, जब-जब मेरेगा, तब तक C की value बढ़ाता रहेगा हो, clear accounting हो जाएगी, clear नहीं, और यहाँ प्लस प्लस प्लस, लूप से निकलने से पहले, i के value बढ़ाती है, शुरू में i के value जीरो थी, अब देखी कैसे होगा, चेक करेगा, कि n of 0 पे slash 0 है, क्या नहीं है, नहीं है, तो अंदर आगे चेक किया, क्या n of 0 पे CH वाली value है क्या, CH में हमें मालो i search कर रहे है, n of 0 पे r है, search हम i कर रहे हैं, और र is equals to CH, नहीं है, तो counting नहीं बढ़ेगी, क्या करेगा, i के value बढ़ा देगा, i के value बढ़ा देगा, यहां से फिर यहां चेक करेगा, n of 1 पे slash 0 है, n of 1 पे slash 0 नहीं है, तो अंदर आगे चेक करेगा, कि n of 1 पे क्या CH वाली value है, n of 1 पे CH के value हम लोग i बानके चलना है, तो n of 1 पे क्या i है, नहीं है, तो फिर अंदर नहीं जाएगा, यहां आ गया, i के value बढ़ा देगा, i के value 2 हो जाएगी, चेक करेगा कि n of 2 पे slash 0 है क्या है, n of 2 पे slash 0 नहीं है, फिर अंदर आया, n of 2 CH के equivalent है क्या, CH हम लोग i को search करें, तो n of 2 पे i यह कहने है, फिर i किसी के value नहीं बढ़ा है, फिर i बाहर दो निकल के i के value बढ़ा देगा, यह दहार रखी गई, यह आई इस if के अंदर नहीं है, इस while का part है, तो i के value अब क्या करती है, 4, यहां गया, यहां से condition के बाद जाता है, यहां गया n of 4 पे slash 0 है, n of 3 पे पहुचे न, 2 के बद 3 का है, n of 3 पे 2 था, फिर i के value 3 हुई, n of 3 पे slash 0 है क्या, नहीं है, देख लो n of 3 पे, तो नहीं है, त तो कि n of 3 पे i है, n of 3 पे i है, yes है, यह condition true होगे, तो c के value बढ़ा देगा, c के value 1 हो गई, clear है, clear है, उसके बाद i के value बढ़ाएगा, i के value अब हो गई 4, n of 4 पे slash 0 है क्या, नहीं है, तो चेक करेगा कि n of 4 पे ch है क्या, n of 4 पे i है क्या, नहीं है, तो c नहीं बढ़ाएगा, फिर i को बढ़ा देगा n of 5, n of 5 अगया, n of 5 पे slash 0 है क्या, जब slash 0 नहीं है तब ही अंदर आएगा, slash 0 आते हैं, ये condition false हो जाएगी और बाहर निकल जाएगा, n of 0 is not equal to slash 0, ऐसा तो नहीं है, क्योंकि n of 5 पे जब को slash 0 ही है, ये condition false हो जाएगा, control बाहर निकल जाएगा, clear है, इस तरीके जाएगे एक एक स्ट्रीण हो उठाते गए और CH से compare करते गए, i को बढ़ा बढ़ा के बढ़ा के, बढ़ा के बढ़ा के, बढ़ा है, i के value 0 होई, फिर 1 होई, फिर 2 होई, फिर 3 होई, फिर 4 होई, कब तक बढ़ाते जा रहे हैं, और हम लोग N of, उसको CH से compare करते जा रहा हैं, जब-जब CH से match करता जाएगा, C के value बढ़ाते हैं, हमान लोग ऐसा रहता, यहां दो बारा ही लिखा रहता, यहां यह दो बारा ही रहता, तो N of 3 के time कर भी, यह दोनों match करते, और C के value बढ़ जाती, फिर N of 4 के भी यह match करता condition, और C के value फिर बढ़ जाती, तो C के में क्या होगी, counting हो जाएगी कि कितनी बार यह character particular जिसको आप सर्च करों कितनी बार आया है, तो लूप से बहां निकल के हम लोग क्या करना है, बस उस frequency को print कर देना है, यहां पर हम लोग लिख देंगे, printf, लिखा printf, frequency of, frequency of percent c equals to percent d, ch, c, ch में वो character है जिसके frequency निकाल रहे हैं, और c में वो counting है कि कितनी बार है, ch जो है character type है था इसलिए percent c लिखा, और c integer type है था इसलिए इसको percent d लिखा, लिखा जाएगा frequency of, वालो इस case के लिए frequency of i is equal to 2, इस तरीके से और लासमा get ch function लगाके, हम लोग इस main function को close कर देंगा, clear है, इस तरीके से हम लोग यह count कर सकते हैं, कि कोई particular character कितनी बार आया है, ठीक है ना, तो समझिए, n एक string है, और ch ए character है, इस string n में हमें यह check करना है, कि ch की frequency क्या है, कितनी बार arise हुआ है, कितनी बार इसमें appear हुआ है, तो हमने यह counting करने के लिए ch equal to 0 रख लिया है, लूप चलाएंगे हम लूप, इस लिए loop चलाने के लिए ch equal to 0 से हमें इस लाइज कर लिया है, इसके बाद हमने पहले string input कर आया, get s है, character input कर आया, ch में रख लिया, उसको इसका nap से, फिर while loop चलाया हमेंने, clear है, while loop ही क्यों चलाएंगे, क्योंकि हमें already पता नहीं कि कितना बड़ा string है, string तो अब getter से user 5 character का भी डाल सकता है, 50 character का भी string डाल सकता है, तो unknown हमें पता नहीं कि यह loop कितनी बार चलाना है, तब तक चलाना है, जब तक slash 0 ना मिल जाए, क्योंकि string खतम होते ही last में slash 0 लगा रहता है, तो उसलिए loop slash 0 से bind की है, n of i, i की value सुरू में 0 रखा है, n of 0 पे देखेंगे slash 0 है क्या, नहीं है, तो फिर i की value बढ़ाएंगे, n of 1 पे, n of 2 पे, n of 3 पे, n of 4 पे, एक एक करेक्टर आगे बढ़ते जाएंगे, और हम लोग आप करेक्टर तक पहुचने लगे, अब आपको उसके कोई भी operation जैसे हमें check करना है, कि जो n of i पे value हो कि ch के equal है क्या है, हैं तो counting बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, पर्टिकुलर करेक्टर कीतने टाइम्स आया है, अब इसी में थ्वड़ा सा प्रोग्राम उनको चेंद करते हैं, यदि आपको write a program to check, यह प्रोग्राम सीम है, इसका objective change हो जाएंगे, मालेजिए write a program to check whether a character a character is present in string or not, एक string में कोई particular character है की नहीं है, linear searching is character की कर्मी है, एक string है पूरा और linear नहीं हर character को उठा करके हम लोग compare करते रहेंगे, ठीक है न, तो दिखो वही program save है, हमने string input कराया और कौन से character को search कर रहा है, वह input कराया, हमें यह चेकरना कि इस string में यह वाला character है की नहीं है, यह करने के लिए दोनों चीज input ले लिए, अब loop चलाया वह से हमेसा कर जब कभी भी character की traversing, means string की traversing आपको करनी है, तो यही concept हमेसा लगाना है, इसलिए i is called to 0 रख लेना है, n of i means, means i means 0, 1, 2, 3 करते जाएंगे, n of i means slash 0 जब तक नहीं आ जाता है, तब तक हम लोगों जाते रहेंगे, loop से निकलते से i की value बढ़ातेंगे, जिससे कि next index पहुंच सकें, तो ऐसे ऐसे पूरा करेक्टर, string का हर एक करेक्टर, जो हर एक index पहे है वह access होने लेगे हैं, access करके, अब हमने compare कि, n of 0 पर c h है गया, जदी है, तो counting बढ़ाते गए, लूप के बाहर निकलते हैं, ऐसे हमनों count करते गए, कि कितनी बाहर यह c h आया है, और लूप के बाहर निकलके हमने क्या किया, सिर्फ यह लिखा कि, if c की value greater than 0 है, क्यांकि शुरू में 0 थी, जदी greater than 0 c हो जाता है लूप में, इसका मतलब कि कम से कम एक बार तो मिला ही है, एक से ज्यादा बार भी मिल सकता है, तो लिख दीजिए, printf, character available, character find यह found, character found, else, else में print कर दीए, printf, character not found, printf, character not found, clear है न, एक तर से मैंने क्या किया, यह linear searching, इस एक string में, एक character को हम linearly search कर रहे हैं, लेके करके, देखते हैं, compare किया, compare कर देख, यहां counting हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि भाई उस string में, वह particular character, एक से ज्यादा बार भी तो आ सकता है, लेकिन एकी, one time भी आया है, तब भी हो available है, 20 बार आया है, तब भी हो available है, तो इसलिए मने यहां लिखा कि, cq value यदि 0 से greater है, तो मतलब, available है, otherwise, cq value 0 event बनी रही, इसका मतलब, यह इसका अंदर कभी भी नहीं गया, कभी भी यह compare, नहोंके match नहीं हुए, यह condition कभी भी true नहीं हुआ, तो इसलिए cq value बढ़ी नहीं, नहीं बढ़ी, कभी भी match हुआ है, इसका मतलब, available ही नहीं है उसमें, क्योंकि हम जात हुआई के character पूरे रहे हैं, clear है, तो इस तरीके से linear, आगे आने वाले टाइम में एक वीडियो बनाऊंगा, इस तरीक्टर को find कर सकते हैं, इस प्रिंग में उले बढ़ाया नहीं है, बात करते हैं अगले प्रोग्राम की, कि यदि आपको एक प्रोग्राम बनाने को कहा जाए, जिसमें एक string में, एक string के अंदर, आपको यह बिखना है, कि कितने counting कर रहे हैं, कि उसमें कितने वावेल्स हैं, ठीक है ना, हमें क्या करना है, write a program, write a program, to find the frequency of, we are to find, we are to count, number of, वावेल्स, consonants, consonants, space, number, space, and number, in a string, ठीक है, यह string में, एक string है कोई, उसमें कितने वावेल्स हैं, कितने consonant हैं, कितने numbers हैं, कितने spaces हैं, यह भी कर सकते हैं, कितने number of lines हैं, यह भी लिख सकते हैं एक और रहन लोग इसमें लिख देते हैं, and no buffer of lines, यहा लिख देते कहाँ, आगे, space, कितने numbers of lines है यह सारी counting करनी है तो अब हम लोग का क्या तरीका होगा तरीका तरीका तो यह कि फाले उस swing के हरेके करेक्टर को एक्सेस किया जाए और एक्सेस करने के बाद हम compare कर लेंगे कि वह वावेल है कि consonant है कि number है कि space है कि enter है क्या है यह चेक कर लेंगे तो देखते हैं इस पुग्रान को देखिए हमने header file include इस इंक्लूड और इसके अंदर मैंने एक करेक्टर टाइप का इस इंपूट करा लिए और थर्टी वान लिजिए या फिफ्टी लिख देता हूँ इसके बाद अब काउंटिंग करने की है ना तो हम लोग इंट टाइप का कभी count numbers हमें चाहिए है हमने लिखा number of vowel and away and away किसले लिए number of vowel भी count लिए यह 0 से इसलाइज कर लिया फिर number of consonant noc उसको भी 0 से इसलाइज कर लिया इसके बाद number of space number of lines यह सब कुछ इनिशली 0 से इनिशलाइज कर लिया हमें इनिशली 0 से इनिशली 0 से इनिशलाइज कर लिया हमें अब लोग यूजर से कहें कि वह क्या ग्रे इंटर करें स्रिंग इंटर करें स्त्रिंग अन्य हालिका प्रिंटेफ यंतर इंटर इंटर इस्ट्रिंग कि इसके बाद मैंने क्या किया यहां लिखा यहां पर यहां पर यहां पर यहां क्या करेंगे अब हम लोग सिरे ट्रावर्सिंग स्टार्ट करेंगे हमने एक वरीवल और यहां ले ले रहा हूं है i is equal to 0 int i is equal to 0 भी लिए लिए लूप चलाने के लिए इसे लिए अब हम लोग यहां चलाते हैं while n of i not equals to slash 0 जब तक i में शरू में 0 है न अफ जीरो पर चेक करेंगे यहां बिल्कुल उसमें कुछ आई नहीं है ठीक है ना और हम लोग last में यहां पर क्या कर देंगे i plus plus कर देंगे तो देखे क्या होगा i के value सुर्ण में 0 है तो n of 0 पर गया i के value 1 होई, n of 1 पर गया n of 2 पर गया, n of 3 पर गया, n of 4 पर गया और जैसी n of जो भी index पे slash 0 मिल जाता है मिलते ही लूप के अंदर नहीं जागा क्योंकि यहां क्या मैंने लिका है n of i पे slash 0 नहीं है तभी अंदर जाएगा जब मिलते ही slash 0 लूप से बाहर निकर जाएगा, clear है तो इस concept से हम लोग इस ट्रिंग को कदू भी traverse करते हैं और why loop ही क्यों लगा है, क्योंकि आपको यह नहीं पता कि वह string कितना बढ़ा है, आप fix number of time नहीं चलाना है यह नहीं पता है कि तब तक करना है जब तक कि slash 0 ना मिल जाए जब तक और तब तक का condition रहता है तो हम लोग while loop का use करते हैं fix पता हो कि कितनी बाद गलना है तो for loop का करते हैं और at least one time loop के अंदर जाना ही है, condition true और false तो हम लोग do while loop का use करते हैं यह उर्यडी बता चुका हूँ है अप loop तो इसी concept का use करते हैं loop, एके करके character को access करने लगे अब n of five में एके करके character x आने लगेंगे, जो भी उस string में है क्योंकि जैसे string आएगा, तो computer के memory में ऐसे array बनेगा और indices में value store हो जाएंगी, n of zero, n of one, n of two, n of three, ऐसे store हो जाती है अब access होने लगा, अब हमें क्या करना है, चेक करना है कि कहीं वो वावेल तो नहीं है हमें यह चेक करना है कि वावेल है, क्या consonant है, क्या है यह चेक करना है, तो इसके लिए लोग क्या करेंगे, हाँ compare करेंगे दिखेंगे, if n of i के जो value है, वो equal equals to small a हो, और n of i के जो value है, वो equal equals to capital A हो, ठीकर, small a capital a हो तभी वावेल, और n of i पे जो value है, वो equal equals to e हो और n of i पे जो value है, वो equal equals to capital E हो, और n of i पे जो value है, i हो और n of i पे जो value है, equal equals to capital A हो, ऐसा द्यान रहते हैं, जो हम character लिखते हैं कभी, तो character single word में लिखते हैं, compare करते हैं, e, e, i, o, n of i के जो value है, वो equal equals to o हो, और n of i के value है, equal equals to capital O हो, और n of i पे जो value है, वो इक्वालिकोस को U हो और N of I के जो वाइडिर है इक्वालिकोस को capital U हो देखो A, E, I, O, U सबको हमने लिखकर पर रख लिए हैं क्लियर है हमने A, E, I, O, U सबको सबसे कंपेर के लिए है कभी भी compare, comparison होता है इनमें से कुछ भी मिलता है और लगाया है तो क्या होगा वाविल होगा तो इस case में हमनों number of वाविल plus plus कर देंगे N of I plus plus कर देंगे जैसे ये condition कभी भी एक बार भी true होई तो true होते ही क्या क्या है आपने N of I plus plus कर दिया है अब लगाएंगे else if अब लगाएंगे else if क्यों लगाया क्यों लगाया क्योंकि वाविल सारे इसमें फ्रजाएंगे ठीक है न? else if जो यूज करते हैं लोग तो filtering होती है पहला इसमें आ गया if में जो बच्चा हुआ है वो इसमें तो इसमें कॉंसोनेंट का सारा नहीं लिखेंगे की 26 लेटर वैसे 25 तो यहां बागी 21 लिखते रहो ऐसा नहीं है अब लोग ए टुजेट का फूरा रेंज लिख देते हैं और पूरा रेंज लिखने के बाद क्या था है कि वे इस तरीके से लिखते हैं कि एंग आफ आईप्एंग यहां है वो greater than equals to capital A है ऐसे लिखते हैं range A से शुरू किया है ना यहां लगाते हैं हम लोग logical end और फिर यहां लिखना होगा N of I lesser than equals to small z और N of I lesser than equals to capital Z ज्यां से लेखिए हमने क्या लिखा है N of I के जो value है greater than A and lesser than Z चाहिए वाला और मैंने क्यों लगाया है capital वाला भी दिखा है या small वाला capital small दोनों के लिए और लगाया है दिया मैंने A ही है तो N of I के जो value है greater than equals to A हो A से बड़ा A के इक्वल से लेकर and N of I पे जो value है lesser than equals to Z हो तो यह A to Z देने का तरीका है clear न है एक bracket में यह लिखा है अगले bracket में यह लिखा है यहां से यहां थे तो E से Z का यह range दे दिया अच्छा इसके अंदर और क्यों लगाया है वावेल न हो, वावेल वाले तो यहीं फस जाएंगे बचा हुए A to Z में कोई भी खरेक्टर होगा तो इसमें फस जाएगा तो बचा हुए consonant होगा यह condition के true होने पर हम लो क्या लिखेंगे नम्बर ओफ ऐसे प्लस प्लस जिरड़ है ऐसी कॉन्सोनांट पता चलिया है वावेल इस प्लसोनांट क्या करेंगे लिखेंगे ELSI यह ब्लसुफ और हमने चेक कर रेंच देना है 0 to 9 का इसलिए नम्बर ओफ लाइन के लिए 0 to 9 नमबर ओफ नमबर के लिए इस एफ एलस इफ एन ओफ आई ग्रेटर दन एक्वास फूजी रो ओके एंड एन अफ आई लेसर दन इक्वास टू नाइज जीरो तू नाइन के बीच कोई साभी नंबर होगा वह इसमें फसेगा और इस के टूब होने पहलोग नंबर आफ नंबर फ्लस फ्लस करती है तो यह यहां से नंबर नंबर का देज देज दिए जीरो से नाइम टक कर तो जो नंबर होगा वह इसमें फस्ट जाएदा और वह नंबर आफ नंबर को फांब करतेङे जासी मिलेगा आद सीफ अब हमने क्या किया है इस N पर जो वैलू है इक्वाल एक्वास टू इस पीस दे दिया बस यहां कुछ भी नहीं लिखा उपर ब्रोज ब्रेकेट लिए अल्गे कोड़ लगा दिया है बस सिंगल कोड लगा देता हूं करेक्टर के लिए तो यह रहता है यह स्पेस होगे तो उसकेस में क्या करेंगे अब लिखा एल सिफ तो यह वह वह इक्वस्तू स्लैस एन है जब जब अमारते हैं तो एक न्यू लाइन करेक्टर एंटर हो जाता है में तो और लाइन के सुरार में लगाओ रहता है तो पहली लाइन के सुरार जब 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 नियू लाइन करेक्टर मिलता तह अं लोगो क्या लिख देंगे अनुबर आफ लाइन प्लसप्लस ठीका है तो अससे सारी काउंटिंग हो गई और इस लूप के अगले इंडेक्स पर जाने के लिए लास्ट में आपकरेंगे आई प्लसप्लस जिसे तो फ़ीय। कि लूप ने आगे बढ़ सकें हैं। लूप बंद बंद हुगया। जहाँ फ़ाइल सुरूज होगा यहां बंद बंद है। यहां। इस यहां इंडेक्षे से जाता रहाए और और करेक्टर को चेक करता रहाए कि वावल होगा तो इसमें बढ़ाएगा इसको consonant है तो इसमें फस देगा noc बढ़ा लेगा number है तो इसमें फस देगा ये बढ़ा देगा space है तो ये बढ़ा देगा और new line character है तो सब counting हो गई जो चलता जागा लूप चलता जागा सारी counting in variables में आ जागी हमारे काम क्या है इनको print करने का यहां पे लिदिंगा printf number of vowels equals to vowels equals to percent d number of consonant equals to percent d number of space equals to percent d number of lines equals to percent d number of lines equals to percent d number of lines equals to percent d और कॉमा देखे पहले परसेंट्टी कि जीका पर क्या आना है तो इस तरीके से यह कर लिए कि है नमबर ओफ वावल्स जाएंगे तो लास में क्या करेंगे लोग कि एट शी यह फंसन लगा के में इस तरीके से यह लिंगए का नंबर औ arising इसके तुपरसांट डी नंबर और को मत चली लिगा प्रिकों सोड़ाई यह अम इस तरीके सा में सबाइब कर सकते हैं कि इतने सब्सक्राइब सब्रेंट कर ईस तरीके से प्रिजा के इस टरीगे परिङर मीट Pakistan है कि स्पी चलिए सब्सक्राइब करते कि अपब सने ष्छाम करते हैंुए आप को सजी और फ्रोग्राम बताऊगा जिससे कटा restrictive मिलते हैं नेक्स वीडियो में आपको अधी समझ में आ रहा है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकिंग पर प्रेस कर लिजिए शेयर कमेंट जरू करते रहिए जैसे मैं भी मोटिवेट होकर के आपके अच्छे से अच्छा जरूर को बढ़ लादिए इन जरूर आपको औरूर कमेंटी कर दो थांचित़ नोच्स के व्भ में जरूर की कि अच्छाइब हड़एवाไมVA ऱहे जा प्रिक य Jew हूë जरूर बेल